आम आदमी ओवर्चार्जिंग से परिशान है ओवर्चार्जिंग इस बात की कि किसी भी विक्ति को आटो लेना है किसी जगा जाने के लिए हस्पताल जाने के लिए, स्कूल जाने के लिए, कॉलेज जाने के लिए, या किसी भी जगा पर जाने के लिए तो जो rate ट्रांसपोर्ट विभाग ने तै किया है उस rate पर चलने को आटो वाले तैयार नहीं ट्राफिक वाले enforcement करा के तैयार नहीं उसी तरीके से अगर किसी को long route पे travel करना है, cap book करनी है तो टैक्सी वाले भी लोग ये शिकायत करते हैं कि जो rate ट्रांसपोर्ट विभाग में fix किया हुआ है उस rate से कई जादा चार्ज करते हैं, ऐसे में alternatives क्या, alternatives जब आप देश के किसी भी और भाग में जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि वहाँ पर Ola, Uber या उस जगा की जो local apps हैं, उनका काफी ज़ादा इस्तमाल जो है लोग करते हैं ताकि उन्हें सस्ते दामों में cab मिल जाए, auto मिल जाए, bike मिल जाए, ताकि travel करना आसान हो जाए और ये केवल locals के लिए ही नहीं, बलकि कोई tourist भी जब किसी जगार नहीं जगार आता है, तो वो भी आसान समझता है कि एक app के जरीए आप आराम से जो है book कर सकते हैं, कि आपको इस जगा से इस जगा जाना है, कितने पैसे लगेंगे और वो पैसा फिर आप पे कर सकते हैं लेकिन जब बात आती है जो मुकश्मीर की जो मुकश्मीर में ना ओला चल रहा है ना उबर चल रहा है और जो कुछ एक alternative आपस चल भी रहे हैं उनको लेकर भी जब सरकार से बालुम किया जाता है तो मालुम ये चलता है कि आपस तयार हैं, लोग तयार है टैक्सी ड्राइवर्स इन सभी आपस के साथ जुड़े हुए हैं लेकिन सरकार ने अभी तक अनुमती नहीं दी हैं कि यह अलग-अलग कैब एग्रिगेटर्स जो मुकुश्मीर में फंक्शन कर सकें चाहें नोवो कैब की बात की जाए या मेक्सी या फिर मेगा टैक्सी की बात की जाए मेरे साथ इस समय मेगा टैक्सी के ही जो ओनर है अश्मनी खजूरिया हैं इनसे जानते हैं कि आखिर अर्चन कहां पर आ रही है और जहां देश के हरे कोने में आज़के टाइम में अलग- मेगा टेक्सी शुरू किया तो कहां कहां पर अर्चने आ रही है और मेगा टेक्सी हो नोवो क्याब्स हो यह अभी तक जो है प्रॉपर तरीके से लीगल तरीके से फंक्शनल क्यू नहीं हो पाया है नमश्कार जी जहां तक मैं गौर्मेंट की पॉलसी थी इसके रिगार्डि हमारी बात हुई है उस वक्ते राहुल शर्मा थे ट्रांस्पोर्ट कमिशनर तो उस वक्त इन्हों नहीं बताया कि हमने अगे इसको सिंप्लिफाई करके सेक्टेर में भेजा हुआ है वो कुछ स्टेप्स हैं उसके वेरिफिकेशन के वो चल रहे हैं तो आफ्टर जो फ्रे कर देंगे लोग इस समय आपके आप डाउनलोड तो जरूर कर सकते हैं लेकिन टाक्सी तब तक नहीं ले सकते हैं जब तक सरकार जो अलाव नहीं करती आपको कि आप भी जो है मार्केट में आजाएं और काम करना शुरू कर बिल्कुल बिल्कुल जहां तक कल आपने वह बत लाखे में चले जाएं तो वहाँ पर भी टाक्सी ड्राइवर्स अक्सर यह कंप्लेंट करते हैं कि हम कमर्शल गाड़ी का टैक्स भी पे करें हम कमर्शल गाड़ी के लिए सो जितनी भी फॉर्मालिटी होती है वो भी पूरी करें लेकिन दूसरी तरफ देखने को यह मलता ह है कि प्राइवेट गाड़ियां जो है टाक्सी के तौर पर चल रही है बिल्कुल बिल्कुल जहां तक यह नोवो का सवाल है यह भी उपरेट कर रहे हैं तिल आज की डेट तक गौर्मन ने किसी भी एजनसी को किसी भी एग्रीगेटर को अभी तक मतलों लाइसेंस इसू न जितने भी कंप्लाइंसेज हैं अगर वो नहीं हो रखे कल को किसी भी मिस हैपनिंग में जितने भी कस्टमर्स रहाज यह त्रेवलर प्रसेंजर रहें वह किसी दिक्कत या परशानी में आ जाएंगे तो अभी किसी को अलोव नीं किया है तो मेरी भी रिक्वेस्ट गर्में से कि इमिडेट बेसिस पर यह पॉलसी लाई जाए जो फ्रेमोट होने के गई यह दुबारा तो हम तैयार हम करेंगे लॉंच इसको जान तक मेरी चानकारी है मैंने यह चीज़ देखी कि कश्मीर में जो लोग च्रावल करते हैं कश्मीर से जम्मू आते तो जरूर यह बात करते हैं कि वहां पर हमारे यहां तो नोवो काब अच्छे से चल रही है आपके यहां कोई टैक्सी सर्वेस अवेलिबल नहीं है उसके बाद मेरी भी कलीग ने जब नोवो काब इस्तमाल की तो उन्हें मालूम चला कि पिछले छे महीने से जम्मू में चल रही है बहुत कम इस चीज के बारे में मालूम है तो आपको क्या लगता है कि लीगल ना होने के बावजूद भी कम अवेरनेस होने के बावजूद भी आज के टाइम में अगर जमू कश्मीर में लोग जो हैं नोगो का इस्तमाल कर रहे हैं तो कारण क्या है क्यूंकि ओटो लीगल तरीके से चल रहे हैं लोग उसमें चलना पसंद नहीं करते क्या लीगल तरीके से चल रहे हैं लोग उसमें चलना पसंद नहीं करते dependence in apps के उपर illegal होने के बावजूद भी क्यों बढ़ रही है actually लोगों को awareness नहीं है ना कि whether they are allowed to do this business or not लोगों को उनको पता नहीं है ना तो किसी ने इन्होंने तो आजकल आपको social media का जमाना है तो social media से लोग देख रहे हैं वो अपने आपको promote भी कर रहे हैं बट जहां तक ऐसे promote करना without any license any authority illegal है उनको नहीं करना चाहिए उनको साथ मिलके सब को मिलके और भी stakeholder है मेरे अलावा जमू में 5-7 ऐसे लोग हैं जो इस policy को लेकर तयार हैं करने के लिए even के जो हमारे unions हैं उनका भी बड़ा अच्छा रोल है उनको भी government ने मतलब अलोग किया था आप आईए आप भी करिए तो वो भी बड़े अच्छा stakeholder है यह मिलके अगर सब चलेंगे तो बहुत अच्छी मतलब यह चीज़ चलने वाली है और लोगों को इसका फायदा होगा आप समयना चाहूंगी कि क्या आप मानेंगे कि पहले जब जमू कश्मीर में ओला उबर लाने की बात की गई जितने बार भी सरकार की तरफ से कहा गया कि यहां पर भी cab aggregators आएंगे उतनी बार जो है resistance भी देखने को मिली इनी taxi units की तरफ से क्या उसमें कोई बदलाव आज के समय में आया है क्या taxi operators जो है या auto operators जो है उनको समझ में बात आना शुरू हुई है कि अगर cab aggregators आते हैं तो उसे उनको नुकसान नहीं उनको फायदा होगा ऐसा कुछ नहीं है यह notification जारी करने से पहले government ने suggestion and objections के लिए उनको बिलाया था एक platform पे सबको बिठाया है और उनसे after proper discussion उन्होंने ये किया ऐसा कुछ नहीं है कोई किसी को मना नहीं कर रहा है चलाने के लिए बट अभी तक यह policy जो है उनके end पे रुखी हुई है वो जैसे आएगी यह चलेगी दिकत कहां पर आ रही है अर्चन कहां पर आ रही है सरकार से आपकी बाचीत भी होती होगी आप पूछते भी होगे क्योंकि जिसका स्टेक होता है उसको इंटरस्ट भी होता है कि मालूम किया जाए कि कब तक यह चीज पॉसिबल हो पाएगी तो सरकार क जहां तक मैंने परसनली जाके ट्रांसपर्ट कमिशनर साब सभी पता किया था, तो थोड़े दिन में वो कह रहे हैं कि आने वाली है पॉलिसी, आने वाली है पॉलिसी, आखिर मैं आप से समझना चाहूंगी कि जिस तरीके से ये देखने को मिलता है कि लोग जो हैं जिनकी प् जाते हैं तो पार्ट टाइम ही से ही को थोड़े थोड़े पैसे जो हैं वो कमा पाएंगे तो उसका भी क्या कोई वे आउट इस नहीं पॉलिसी में होगा कि आम व्यक्ति जो है जिसके पास गाड़ी है अगर वो कुछ फॉर्मालिटी फुल्फिल करके उसका कमोर्शल इस् किसी भी अग्डिगेटर के साथ चला सकते हैं तो यह अच्छा स्टैप है लोगों को रोजगार भी मिलेगा जिस चीज़ की ज़रूरत है अभी तो आप देखिए नोक्री नहीं तो चोटा मोटा रोजगार यह है यह मिलेगा लोगों को और उसमें यह भी है कि इनको काफी क्लिक करेंगे कहीं बैठके भी गाड़ी बुक कर लेंगे तो इन लोगों को काफी बेनिफिट मिलेगा इस पॉलसी में है जो प्रीवेश पॉलसी ती उसमें यह था पांच साल तक आप अपनी कैब विद किसी एग्रिगेटर के साथ रिजिस्टर कर सकते हैं बिलकुल और अपरेटिंग किसी आप कभी इस्तमाल लोग इतना बढ़ जड़कर कर रहे हैं तो उससे यह चीज तो प्रूव होती है कि लोगों को जरूरत है कि ओला उबर या उसका कोई ऑल्टरनेटिव जमुकुश्मीर में हो जिसका इस्तमाल लोग कर सके वहीं जैसे इन्होंने बता च्रावलिंग जो है उसे आसान कर सके लेकिन देखना है होगा कि इतने इतना समय बीच जाने के बाद भी अर्चन आखिर कहां पर आ रही है अगर सरकार कोई चीज मालूम है कि इस तरीके से लोग तयार बैठे हैं स्टेक होल्डर तयार बैठे हैं कुछ टैक्सी ऑपरेटर सो अपरेट भी करना शुरू हो गए है तो पॉलिसी जल्द लाले में फायदा सरकार का भी है और फायदा आम लोगों का भी है जो लोग यह देखते हैं कि जहां एक तरफ जब हम प्राइवेट किसी गाड़ी को हायर करने के लिए जाते हैं तो उनसे मुमांगा रेट लिया सुना होगा कि जब आप कहीं पर आटो बुक करने के लिए जाते हैं आपको 500 रुपे देने को बोलता है तो यह साथ साथ में यह भी बोलता है कि मैं आपको छोड़ने तो जाओंगा वापिस मुझे खाली आना पड़ेगा तो मेरे तेल का खर्चा पूरा नहीं होगा लेकि दूसरी ओर जो है पैसे जो है वो आपके उतने ही लगेंगे जितना तै किया जाएगा चाहे वो ट्रांसपोर्ट विभा के तै रेट सो या फिर जो आप में कैलकुलेशन के साथ तै किया जाता है कि इतना डिस्टेंस अगर आपने क्रॉस किया पेट्रोल का इतना रेट जम कश्मीर में चलना शुरू कर सकें